Hello everyone, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. यहाँ पे हम फ्रूट की बात कर रहे हैं बेटा। पिछली क्लास में हमने प्लेसेंटेशन, एस्टिवेशन ये सब पढ़ा हुआ है, उस वीडियो को देखने के लिए आप प्लेलिस्ट में जा सकते हैं। Fruit is the characteristic feature of flowering plants. ये एक मैच्योर या राइपेंड ओवरी से फॉर्म होता है आफ्टर फर्टिलाइजेशन, ये बात भी हम ऑलरेडी जानते हैं। मैच्योर कह लें या राइपेंड ओवरी कह लें। बिना फर्टिलाइजेशन के बनेगा तो उसे पार्थेनोकार्पिक कहेंगे। जनरली जो फ्रूट की वॉल है जो ओवरी से फॉर्म हो रही होती है, ओवरी के आउटरमोस्ट से, उसे कहते हैं पेरिकार्प। फ्रूट के अंदर एक वॉल होती है या पेरिकार्प होती है और सीड्स यानी कि बीज होता है जो कि ओव्यूल है जिसमें कन्वर्ट हुआ होगा सीड्स में और ओवरी फ्रूट्स में। द पेरिकार्प में बी ड्राई और फ्लैशी। जब वो फ्लैशी होगी तो वो तीन लेयर्स में बटी होगी। फ्लैशी मतलब गूदा, जैसे आम में गूदा होता है, तो बाहर एपिकार्प, मीजोकार्प और एंडोकार्प। एपी बाहर जो छिलका है, मीजो अंदर, और फिर एंडो सीड के बाहर, right. In mango and coconut fruit को हम लोग ड्रूप के नाम से जानते हैं। They develop from single carpel से डेवलप होती हैं। सिंगल कार्पल वाली ओवरीज, जिस ओवरी जिस गाइनेशियम में सिर्फ एक ही कार्पल हो और इसलिए एक ही सीड इनके पास होती है। मैंगो में डिफरेंशिएशन अब हम ऑलरेडी देख चुके हैं। फ्लैशी एडिबल पार्ट को मेसोकार्प कहते हैं और कोकोनट जो है वो ड्रूप है, वो भी एक तरीके का, उसमें मेसोकार्प फिब्रस होता है। Thank you so much for watching, keep supporting us.